हम लोग इंगलेंड पर कबजा नहीं कर सकते हैं कि यह कि नहीं कर सकते हैं पहले अपने जाती धर्म से तो उपर उठें पांसों रुपया में वोट देने वाले लोग इंगलेंड को हमला करने जा रहे हैं कि आप पहले इंगलेंड की लोगों से मिलिए उनका मेंटल लेबल देखिए कि किस लेबल के सोच रखते हैं उसके बाद कब जा करने के लिए जरूर सोचा जाएगा रात में यहां डिसाइड होता है कि वोट किसको देना है और वहां पे लोग कहेंगे कि हम लोग ही नहीं कर सकते हैं हम लोग इंगलेंड से बहुत हब तक मजबूत है हमारा एक एक गाओं अपने आप पर डिपेंडेंट है हर गाओं का उस गाओं में कितना गेहूं प्याज की जरूवत रहेगी उसी गाओं पर उग जाएगा उसी में हलुआई मिल जाएगा उसी गाव में मिस्तरी मिल जाएगा उसी गाव में इंजिनियर मिल जाएगा एको बिजली मिस्तरी मिल जाएगा एको अगुआ मिल जाएगा भीया लगाने वाला पंडी जी मिल जाएगे एको भीया तूरने वाला मिल जाएगा उसी गाव में पंच तो हमारा देश पूरी तरह से इंडिपेंडेंडेंट था लेकिन ऐसा नहीं लड़ाया गया सब लड़ा उड़ा के चल दिया से अपने महां को आपको पता है जैसे हम लोग लड़ाई करते हैं कि हम बिहारी, मराथी, पंजाबी, गुजराती ऐसे नहीं आपस में तोड़ा पहोती ही सकते हैं इंगलेंड में इससे जादे है लेकिन वो छुप छुपा कर रह जाते हैं अमेरिका में तो इससे भी जादे है हद यह है कि आप एक राज से दूसरे राज में जाएंगे तो प पहुचा सब फ्रांस वाला भी पहुचा सब लूटे रहा वहां पहुचा सब लूट लूट इंगलेंड वाला अपने रानी को देता था फ्रांस वाला राजा को देता था यह उसको देता था बाद में सब एक वट गिया सब तुम किस लिया हो चोड़ी करने तुम हम भी च सवार्ट जीजा से और विश्ट राज में ईया दूसरे राज में जाने में नागरीक्ता चैन्ज होती है वी वह अंदर से एक हाई नहीं है उपर से यूनाइटिड ऊपर से तो इतना यूनाइटेट सुने दिखाओ दिखाओ तो कुछ साल के अंदर अंदर कूल भंडा ना फोर दिये पूरा देश में ना तो कहेंगा समय आपके आगे पड़े किसी को दिखाए इरान समझ में आ रहा है कौन सी खाड़ी हो भारास की खाड़ा अव बोकासांथ हो गया हूँ वीगर पे हमला कर रहा था हूँ